हेलो दोस्तों, आज हम लोग देखने वाले हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो। इस वीडियो के अंदर हम लोग देखेंगे कि Wardha के अंदर कौन से कौन से ऐसे टॉप टेन स्कूल हैं जो आप लोग सोच सकते हो जहाँ पे एडमिशन लेने के लिए। ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ इसमें मैंने रिसोर्स यूज़ किया है गूगल। गूगल में से मैंने इन्फॉर्मेशन को सर्च किया और जो बेस है मेरा इन टॉप टेन स्कूल को बताने का, वो बेस क्या है, 2020 में जो एग्ज़ाम हुई थी बोर्ड की टेंथ की, उसमें जो रिज़ल्ट आया बोर्ड के एग्ज़ाम का, उस रिज़ल्ट के हिसाब से जो टॉप टेन स्कूल है उसको मैं यहाँ पे एक्सप्लेन कर रहा हूँ। बट हर एक पर्सन के हिसाब से ये लिस्ट वेरी हो सकती है, कुछ पर्सन को लग सकता है कि ये जो है ये स्कूल तो टॉप में नहीं आता है, तो आपके ऊपर डिपेंड कर सकता है। But just for an information, मेरे हिसाब से और जो बोर्ड के एग्ज़ाम का रिजल्ट था उसके हिसाब से तो ये टॉप टेन स्कूल है Wardha में। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। कोई भी हम लोग टाइम पास नहीं करेंगे, सिर्फ टॉप टेन स्कूल के बारे में बताऊंगा, उसके अलावा कोई इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ यहाँ पे मतलब, अ, कोई टाइम पास आपका नहीं कराऊंगा। ठीक है, so let's begin. So first of all will start from the number ten, and the number ten school is New English Academy of Genius. ये जो स्कूल है ये Wardha में ही है और इस स्कूल के अंदर जो आप लोग देख सकते हो कुछ पिक्चर्स भी मैंने यहाँ पे स्कूल्स के अपलोड किए हुए हैं। तो ये जो स्कूल है इसमें 2020 के अंदर जो 47 स्टूडेंट उन्होंने एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट किया था, किसी भी स्टूडेंट ने 90 के अबव परसेंटेज नहीं लिए हैं और जो कोर्सेस यहाँ पे अप्लीकेबल है, अवेलेबल है, वो सारे आपको दिए हुए हैं। जो टॉपर था उसने 88.2% मार्क्स स्कोर किए थे और जो एवरेज आप लोग बोल सकते हो परसेंटेज का यहाँ के बच्चों का था वो था 65.5%। इतने मार्क्स लगभग सभी बच्चों ने यहाँ पे, अ, अटेंड किए थे। उसके बाद हम लोग बढ़ते हैं नंबर नाइन की तरफ। नंबर नाइन पे जो स्कूल आता है वो है रमाबाई देशमुख पब्लिक स्कूल Wardha। ये स्कूल काफ़ी अच्छा स्कूल है, इसमें आपको टीचिंग स्टाफ काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा, इंफ्रास्ट्रक्चर थोड़ा सा और इम्प्रूव हो सकता है। ये जो स्कूल है इसके अंदर 34 स्टूडेंट ने 2020 में एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया था बोर्ड की, जिसमें से दो स्टूडेंट्स ऐसे, ऐसे थे जिन्होंने 90 plus score percent, percentage score किए हैं। यहाँ पे जो जो सब्जेक्ट ऑफर किए जाते हैं वो सब आपको दिया हुआ है। जो टॉपर था स्कूल का काफ़ी अच्छा टॉपर था, 93.4%, और एवरेज जो परसेंटेज यहाँ पे स्टूडेंट्स ने लिया है वो है 65.5%। नेक्स्ट जो हमारे पास नंबर एट पे जो स्कूल आता है वो आता है माउंट का-, कार्मेल कॉन्वेंट स्कूल Wardha। ये जो स्कूल है इसमें 41 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया था। एक स्टूडेंट था जिसने 90 अबव परसेंटेज लिए हुए हैं। जो टॉपर था उसका परसेंटेज था 93.2 और जो एवरेज परसेंटेज इस स्कूल के बच्चों का था वो था 68.6%। ठीक है, ये सारे स्कूल आपको गूगल के ऊपर आपको मिल जाएंगे। इनके बारे में आप इन्फॉर्मेशन और लेना चाहते हो, इनका लोकेशन क्या है, कितने परसेंटेज एडमिशन की प्रोसेस क्या वगैरह, वो सारी इन्फॉर्मेशन आप वहाँ से कलेक्ट कर सकते हो। नंबर सेवन पे जो हमारे लिस्ट में स्कूल आ रहा है वो है केंद्रीय विद्यालय। केंद्रीय विद्यालय Wardha, ये स्कूल आपको देखने को मिलेगा। जो हम लोग ले रहे हैं वो पुलगांव का स्कूल है, मतलब Wardha के आसपास का ही है। यहाँ पर 56 स्टूडेंट ने एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया था, जिसमें से 6 स्टूडेंट ऐसे थे, काफ़ी अच्छा आप लोग बोल सकते हो, 6 स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने 90 अबव परसेंटेज स्कोर किए हैं और जो टॉपर था उसका 94% का आप लोग बोल सकते हो उसने अचीव किए थे। और जो एवरेज यहाँ पर परसेंटेज बच्चों ने लिए है वो 69.4%। उसके बाद हम लोग देखते हैं नंबर सिक्स पे कौन सा स्कूल आता है। तो नंबर सिक्स पे जो हमारे पास स्कूल आ रहा है वो है Saint John high school Wardha. ये जो स्कूल है इसकी भी इंफॉर्मेशन गूगल पे मिल जाएंगी आपको। इसमें 181 स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया था, जिसमें से सेवन स्टूडेंट्स ऐसे ऐसे थे जिन्होंने 90 अबव परसेंट स्कोर किए हैं और हाईएस्ट जो था वो था 94.2% और यहाँ पे एवरेज था बच्चों का 70.1%। इसके बाद हम लोग बढ़ते हैं नंबर फाइव के ऊपर। नंबर फाइव पे जो स्कूल है वो है अल्फोंसा सीनियर सेकेंडरी स्कूल, जो कि सावंगी मेघे की स्कूल है। इस स्कूल के अंदर 143 स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया था और यहाँ पे देखो कितना अच्छा आप लोग बोल सकते हो रिजल्ट। 19 बच्चे ऐसे थे जिन्होंने 90 अबव परसेंटेज अचीव किया है और जो टॉपर था वो 96.2% पे था और यहाँ का जो एवरेज हुआ है 75.6% का। नेक्स्ट हम लोग बढ़ते हैं नंबर फोर की तरफ। नंबर फोर पे जो स्कूल हमारी लिस्ट के हिसाब से आ रहा है वो innovative mind school of excellence, जो तड़ेगांव में है। सभी जो हम लोग लिस्ट बता रहे हैं वो सब जो रिजल्ट आया था टेंथ का उसके हिसाब से बता रहे हैं, आप लोग भी अपने खुद के रिसर्च करके इसके ऊपर और देख सकते हैं। तो 56 स्टूडेंट ने यहाँ पे अप्लाई किया था एग्जाम के लिए, जिसमें से 11 स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने 90% के अबव परसेंटेज अचीव किए और जो टॉपर था वो 97.4% का था और यहाँ के बच्चों का एवरेज देखिए कितना अच्छा था, 79.9%। उसके बाद हम लोग आ रहे टॉप थ्री के तरफ। तो नंबर थ्री पे जो हमारे पास लिस्ट में स्कूल है वो स्कूल है लॉयड्स विद्या निकेतन Wardha. इस स्कूल में 128 बच्चों ने एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया था और 26 देखो कितना आप लोग बोल सकते हो इतना लार्ज नंबर है। 26 स्टूडेंट ऐसे थे जिन्होंने 90 अबव परसेंटेज अचीव किए और यहाँ का टॉपर भी काफ़ी ज़्यादा परसेंटेज वाला था 97.6% और जो एवरेज बच्चों ने यहाँ पे अचीव किया है वो 81.1% है। अभी हम लोग बढ़ चुके हैं टॉप टू के तरफ। नंबर टू पे देखिए कौन सा स्कूल आता है, गेस करिए। नंबर टू पे जो स्कूल आ रहा है वो है Agragami convent school Wardha. Agragami convent school Wardha काफ़ी अच्छा स्कूल है Wardha में।
यहाँ पे 83 स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया था टेंथ बोर्ड के एग्ज़ाम के लिए, जहाँ से 22 स्टूडेंट्स ऐसे ऐसे थे जिन्होंने 90 अबव परसेंट स्कोर किए। जो टॉपर था स्कूल का वो था 97 परसेंट और एवरेज देखिए बच्चों का 82.7 परसेंट लगभग सभी बच्चों ने अचीव किए हैं। उसके बाद हम लोग आ रहे हैं हमारा जो लास्ट और सबसे बेस्ट स्कूल है according to the board exam के रिजल्ट के हिसाब से, वो स्कूल है नवोदय विद्यालय Wardha, जो कि सेलू काटे में आता है। काफ़ी अच्छा स्कूल है। यहाँ पे आपको इजीली एडमिशन नहीं मिलती है, उसके लिए आपको नवोदय की एग्ज़ाम पास करनी होती है। बट अगर आप उसको पास करके यहाँ पे एडमिशन ले पाओ तो काफ़ी बढ़िया स्कूल है। 82 कैंडिडेट्स थे जिन्होंने यहाँ पे अप्लाई किया था बोर्ड एग्ज़ाम के लिए। 22 स्टूडेंट्स ऐसे थे जिन्होंने 90 परसेंट से अबव मार्क्स कवर किए हैं यहाँ पर, और जो टॉपर था वो था 96 परसेंट पे। और यहाँ पे देखो एवरेज बच्चों का कितना अच्छा था, 83.1। तो काफ़ी अच्छा डिसिप्लिन और काफ़ी अच्छी तरीके से आप यहाँ पे पढ़ाई कर सकते हो और ज़्यादा फीस भी यहाँ पे आपको नहीं भरनी पड़ेगी। गवर्नमेंट स्कूल है, बट वहाँ पे आपको एडमिट होने के लिए ज़्यादा खर्चा आपको यहाँ पे नहीं आएगा, बट एडमिशन लेने के लिए आपको नवोदय की एग्ज़ाम पास करनी होती है। उसके ऊपर अगर आप थोड़ा सा मेहनत लोगे तो काफ़ी बढ़िया स्कूल है हमारे Wardha में। Okay, so thanks for watching. कोई भी हम लोग यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा टाइम पास नहीं कराते हैं, जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन आपको चाहिए उसके रिलेटेड सिर्फ उतना ही वीडियो हम लोग बनाते हैं। सो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और इसी तरह के और भी वीडियोस के लिए आप लोग चैनल से साथ बने रहिए, हमें सपोर्ट करते रहिए। और और भी आपको कौन से टॉपिक वीडियोस चाहिए होगा तो कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, हम लोग उसके ऊपर सर्च करके आपके लिए वीडियोस बना के लाएंगे। Thank you.